आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, तो इस प्रश्न में हमें दिया गया है कि एक चतुर्भुज ABCD के कोण कोण ए, कोण बी, कोण सी तथा कोण डी एक अनुपात दो अनुपात चार अनुपात पाँच के अनुपात में है। मतलब हमें क्या कहा गया है कि एक चतुर्भुज है जिसके कोण ABCD के जो अनुपात है वो है एक अनुपात दो अनुपात चार अनुपात पाँच। तो हमसे क्या पूछा गया, चतुर्भुज के प्रत्येक कोण का माप ज्ञात कीजिए। तो देखिए, इस प्रश्न को हल करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करेंगे। हमारी जो चतुर्भुज की एक प्रमेय है जिसे जो यह सिद्ध करती है कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है। ठीक है, यानी कि अगर मैं यहाँ पर ये मान लूँ कि ABCD हमारे ये दिया गया चतुर्भुज है, तो इसके जो ये कोण है, कोण ए, कोण बी, कोण सी और कोण डी, इन सभी का योग जो होगा वो सदैव कितना होगा, 360 डिग्री। ठीक है, और प्रश्न में हमें क्या दिया गया, हमें दिया गया कोणों का अनुपात। तो हम यहां लिखेंगे दिया है कोणों का अनुपात, कोणों का अनुपात बराबर हमें क्या दिया गया, हमें दिया गया कोण ए अनुपात कोण बी अनुपात कोण सी अनुपात कोण डी बराबर हमें दिया गया है एक अनुपात दो अनुपात चार अनुपात पाँच। ठीक है, ये हमें प्रश्न में दिया गया है। ठीक, और हमसे क्या कहा गया है कि हमें चतुर्भुज के प्रत्येक कोण की माप बतानी है, यानी कोण ए, बी, सी और डी की माप बतानी है कि क्या माप होगी। तो देखिए, अगर मैं इन्हें अनुपात से इन्हें सरल रूप में लिखूं और कोण ए बी सी की इनके मान लिखूं यहाँ पर मैं, तो हम इसे अनुपात से सरल रूप में किस प्रकार लिखेंगे, इसमें एक गुणज की गुणा करके। तो देखिए, हम यहाँ से लिखेंगे माना कोण ए बराबर कितना होगा हमारा, अगर मैं यहाँ से तुलना करूं तो कोण ए बराबर होगा एक, और इसकी मैं गुणा गुणज की गुणा करूंगा तो वो मैंने मान लिया गुणज एक्स, तो हो जाएगा एक्स। कोण बी बराबर क्या आएगा हमारा, दो गुणा एक्स बराबर हो जाएगा हमारा दो एक्स। ठीक है, कोण सी बराबर आ जाएगा हमारा कितना, चार गुणा एक्स बराबर हो जाएगा हमारा चार एक्स, और कोण डी बराबर हो जाएगा हमारा पांच गुणा एक्स बराबर पांच एक्स। ठीक है, तो कोण ए बी सी डी के मान हमारे पास आ गए। ठीक, अब देखिए मैं यहां से क्या करूंगा, हमने मैंने आपको ऊपर बताया था कि हम जानते हैं, हम जानते हैं चतुर्भुज के के चारों कोणों का योग, कोणों का योग बराबर किसके होता है? 360 डिग्री है। ये मैंने आपको ऊपर भी बताया था। अब देखिए यहाँ पर इसका मतलब क्या है, यहाँ से हमारा तात्पर्य हो जाएगा कि कोण A प्लस, यहाँ पे मैं लिखूंगा अतः कोण A प्लस कोण B प्लस कोण C प्लस कोण D बराबर कितना है? 360 डिग्री के, ठीक। और कोण ABCD के मान मैंने यहाँ पर ये निकाल ही रखे हैं, ठीक है। तो ये सारे मान मैं यहाँ पर रखूंगा तो ये आ जाएगा कोण A का मान है हमारा x, कोण B का मान है 2x, कोण C का मान है 4x और कोण D का मान है 5x। तो ये हो गया हमारा किसके बराबर? 360 डिग्री के, ठीक है। तो ये हमारा किसके बराबर आ जाएगा? ये हो जाएगा हमारा पांच और एक छह और छह बारह, तो ये आ जाएगा बारह एक्स बराबर आ जाएगा किसके? 360 डिग्री के। तो यहाँ से हमारा x का मान क्या निकल कर आएगा? x बराबर आ जाएगा 360 बटे बारह, ठीक है। तो जब मैं इसे 12 से इससे भाग दूंगा तो ये आ जाएगा बारह तीन छत्तीस, तो ये आ गया 30 डिग्री। तो x का मान क्या आ गया? x बराबर आ गया हमारा 30 डिग्री, ठीक। तो x का मान हमारे पास आ गया और जितने भी हमने कोण जो माने थे, जो हमारे माने हुए कोण थे वो किसके रूप में थे? x के रूप में। तो अब देखिए मैं यहां से आराम से इसका मान निकाल सकता हूं सभी कोणों का। तो कोण A बराबर कितना हो जाएगा? कोण A बराबर है हमारा x के, तो x का मान क्या है? 30। तो कोण A बराबर हो गया 30 डिग्री के। कोण B बराबर क्या है? 2x के, यानी कि 2 गुणा 30 के, तो ये हमारा बराबर हो गया किसके? 60 डिग्री के। कोण C बराबर हमारा कितना है? 4x, यानी कि 4 गुणा 30 के, तो ये हमारा बराबर किस किसके हो गया? चार तिया बारह, यानी कि 120 डिग्री के। और कोण D बराबर है हमारा 5x के बराबर, तो ये हो जाएगा हमारा कितना? पांच गुणा तीस के बराबर, तो ये हमारा हो गया पांच गुणा तीस के बराबर, तो ये हो जाएगा पांच तिया पंद्रह, तो ये हो जाएगा हमारा डेढ़ सौ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डेढ़ सौ। तो कोण ए के हमसे चतुर्भुज के सारे कोणों का मान पूछा गया था, चार सारे कोण कितने आ गए? कोण ए आ गया तीस डिग्री, कोण बी आ गया साठ डिग्री, कोण डी आ गया एक सौ बीस डिग्री, सॉरी कोण सी आ गया एक सौ बीस डिग्री और कोण डी आ गया एक सौ पचास डिग्री। तो यही चारों हमारे दिए गए प्रश्न के क्या हो जाएंगे? उत्तर। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।